छत्तीसगढ़ में एसआई यानी कि सब इंस्पेक्टर के 975 पदों पर 2021 में भर्ती होना है। एग्ज़ाम पैटर्न कैसे होगा, शैक्षणिक योग्यता क्या है और किन किन चीज़ का रूल एंड रेगुलेशन का फॉलो करना पड़ेगा, परीक्षा का फीस कितना है, आवेदन कैसे करना है, आवेदन करने की प्रारंभिक तिथि, लास्ट तिथि कब है, एसआई के एग्ज़ाम को हम कैसे क्वालिफाई कर सकते हैं और किन चीज़ों का हम ध्यान रख सकते हैं एग्ज़ाम को क्रैक करने के लिए। तो कंप्लीट डिटेल मैं आप सभी को वीडियो में बताऊंगा, तो वीडियो को पूरा एंड तक देखना, आपको अच्छे से और बारीकी से समझ में आ जाएगा सभी चीज़ें। तो राज्य शासन के अनुमति प्राप्त होने के फलस्वरूप छत्तीसगढ़ के पुलिस के सूबेदार उपनिरीक्षक एवं प्लाटून कमांडर के लिए 975 पदों पर सीधी भर्ती किया जाना है। डायरेक्ट आपका सीधी भर्ती हो जाएगा एग्ज़ाम को क्वालिफाई करने के बाद। तो सभी आवेदकों को सम्मिलित होने के लिए ऑनलाइन के माध्यम से जो है आवेदन करना है, ऑफलाइन नहीं होगा, आपको ऑनलाइन के माध्यम से ही आवेदन करना है। तो ऑनलाइन आवेदन जो है 1 अक्टूबर से प्रारंभ हो जाएगा। उक्त भर्ती प्रक्रिया में ऐसे आवेदक जिन्होंने वर्ष 2018 में आवेदन किया था, यानी कि 2018 में भी एसआई का एग्ज़ाम निकला था लेकिन किन्हीं कारणों से स्टे लग गया था, अब वो क्या करेंगे तो उन्हें पुराने रजिस्ट्रेशन नंबर का उल्लेख करते हुए फिर से नवीन फॉर्मेट में ऑनलाइन आवेदन करना होगा, उनसे दोबारा परीक्षा शुल्क नहीं लिया जाएगा। तो इसमें क्या बताया गया है कि जो विद्यार्थी, जो उम्मीदवार 2018 में एसआई का फॉर्म फिल किए हैं वो लोग इस बार भी नवीन रजिस्ट्रेशन कराएंगे, लेकिन जो आपके पास जो 2018 में फॉर्म फिल किए थे उसका जो रजिस्ट्रेशन नंबर होगा वो वहाँ पर आप बताना और आप आसानी से जो है नया रजिस्ट्रेशन ऑनलाइन कर सकते हैं। फिर है ऐसे आवेदक जो फिर से ऑनलाइन आवेदन नहीं करेंगे नहीं करेंगे उन्हें आवेदन की अंतिम तिथि के बाद परीक्षा शुल्क वापस कर दिया जाएगा। यदि आप एसआई का एग्ज़ाम फॉर्म फिल नहीं करते तो आपको जैसे एग्ज़ाम का लास्ट डेट है उसके बाद आपका पैसा आपको मिल जाएगा, यदि आप एग्ज़ाम फॉर्म नहीं फिल करते हैं तो। और आप दोबारा एग्ज़ाम फॉर्म अभी डालते हैं जो 2018 में डाले हैं तो वो परीक्षा शुल्क उनको देना नहीं पड़ेगा। अब बात करते हैं शैक्षणिक योग्यता की। तो सभी वर्ग के पुरुष उम्मीदवारों की न्यूनतम ऊंचाई एक सौ अड़सठ सेंटीमीटर होना चाहिए। जो लड़के हैं उनकी ऊंचाई जो है एक सौ अड़सठ सेंटीमीटर होना चाहिए तथा सभी वर्ग की महिलाओं की न्यूनतम ऊंचाई एक सौ तिरपन सेंटीमीटर होना ही चाहिए, तब आप एग्ज़ाम दिलाने के लिए एलिजिबली एलिजिबल होंगे। फिर पुरुष उम्मीदवारों का सीना बिना फुलाए इक्यासी सेंटीमीटर होना चाहिए तथा फुलाने पर छियासी सेंटीमीटर जो कि होना चाहिए आपका छाती सीना।
सीना फुलाने एवं बिना फुलाने में कम से कम पाँच सेंटीमीटर का अंतर होना आवश्यक है। फुलाना है, बिना फुलाए इक्यासी होना चाहिए और बिना फुलाए जो है छियासी होना चाहिए। फुला के इक्यासी तथा फुलाने पर हूँ पाँच सेंटीमीटर का फ़र्क होना चाहिए। और वही बात करें लड़की महिलाओं के, तो महिला अभ्यर्थी इस शारीरिक अर्हता से मुक्त होंगे, उनसे कि इन सभी के संबंध में किसी प्रकार से कुछ नहीं होगा, वो सीना का इनमें महिलाओं में नहीं होगा। अभ्यर्थी को शारीरिक रूप से दिव्यांग नहीं होना चाहिए। इसमें क्या है कि कोई भी विकलांग नहीं होना चाहिए। उम्मीदवारों को आँखों से संबंधित रोग जो है नहीं होना चाहिए, किसी भी प्रकार की देखने में परेशानी नहीं होना चाहिए। आँखों को दृष्टि बिना चश्मे के एक आँख से सिक्स बाई सिक्स तथा दूसरी आँख के बिना चश्मे की सिक्स बाई नाइन से कम नहीं होना चाहिए। और मुख्य रंगों के भेद में अभ्यर्थी को सक्षम होना चाहिए, यानी कि आप जो देख रहे हैं वो दूर से भी आप चीज़ों को अच्छे से क्लियरिटी के साथ पहचान सके बिना चश्मे के, तो आप जो है एलिजिबल होते हैं। और साथ ही आपका स्नातक की डिग्री जो है कंप्लीट होना चाहिए, किसी भी मान्यता प्राप्त यूनिवर्सिटी से ग्रेजुएशन कंप्लीट होना चाहिए, किसी भी सब्जेक्ट में हो, बीए हो, बीएससी हो, बीकॉम हो या बीएससी एग्रीकल्चर कोई भी हो, लेकिन आपकी स्नातक की डिग्री जो है कंप्लीट होना चाहिए। वहीं बात करते हैं एज लिमिट आयु सीमा की, तो 1 जनवरी 2021 की स्थिति में जो जनरल कैटेगरी वर्ग के हैं उम्मीदवार हैं, उनकी आयु 34 वर्ष से जो है ज़्यादा नहीं होना चाहिए। वहीं S C S T O B C को जो है 5 साल का छूट दिया जाता है। तो 1 जनवरी 2021 की स्थिति में एस आई का जो exam S C S T O B C वर्ग के यदि डालते हैं तो उनकी आयु जो है उनचालीस वर्ष से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए। वहीं अब देखते हैं सिलेबस एंड एग्ज़ाम पैटर्न की, तो जो प्रारंभिक लिखित परीक्षा में सामान्य ज्ञान से संबंधित सवाल पूछे जाएंगे, जो आपका एग्ज़ाम होगा फर्स्ट, उसमें सामान्य ज्ञान से संबंधित प्रश्न आएंगे। फिर मुख्य लिखित परीक्षा में हिंदी एवं अंग्रेजी भाषा की दक्षता, सामान्य ज्ञान, सामान्य अध्ययन और एप्टीट्यूड टेस्ट से संबंधित जो है परीक्षाएं आयोजित होगा। फिर शारीरिक दक्षता पर भी नए नियम के अनुसार आयोजित किया जाएगा, जिसके तहत लंबी कूद, ऊंची कूद, गोला फेंक होगा और 100 मीटर दौड़, 1500 मीटर की दौड़ प्रतिस्पर्धाएं आयोजित किया जाएगा। तो आप जो है 100 मीटर दौड़ की और 1500 मीटर दौड़ की, ऊंची कूद, लंबी कूद और गोला फेंक को अच्छे से आप ध्यान देना। फिर देखते हैं कैटेगरी वाइज पोस्ट कितना है। तो जो है जनरल कैटेगरी के लिए 405 पद हैं, ओबीसी वर्ग के लिए एक सौ सैंतीस पद, एस सी के लिए 115 पद हैं और एसटी के लिए 318 पद है। अब देखते हैं कि सूबेदार में जनरल कैटेगरी के लिए 24 पद, ओबीसी के लिए इक्यासी पद है, एससी के लिए उनहत्तर और एसटी के लिए जो है एक सौ पचासी पद आरक्षित हैं। फिर उप निरीक्षक जो विशेष शाखा हैं उनमें जनरल के लिए उनतीस पद, ओबीसी के लिए दस पद हैं, एससी के लिए आठ पद, एसटी के लिए जो है बाईस पद हैं। और प्लाटून कमांडर के लिए जनरल में सौ पद हैं, ओबीसी में चौंतीस पद, एससी में उनतीस पद और एसटी में चौरासी पद हैं। फिर उप निरीक्षक अंगुल अंकुल चिन्ह में जनरल के लिए तीन पद और ओबीसी के लिए जो है एक पद निर्धारित किया गया है। और उप निरीक्षक प्रश्न निधि दस्तावेज में जनरल कैटेगरी के लिए तीन पद हैं, ओबीसी के लिए एक पद, एससी के लिए एक पद और एसटी के लिए भी एक पद शामिल किया गया है। और उप निरीक्षक कंप्यूटर में जनरल के लिए दो पद, ओबीसी में एक पद और एसटी के लिए तीन पद हैं। और उप निरीक्षक रेडियो में जनरल के लिए चार पद, ओबीसी के लिए एक पद, एससी के लिए एक पद और एसटी के लिए तीन पद हैं। अब वहीं अब देखते हैं परीक्षा शुल्क का। तो जो जनरल कैटेगरी और ओबीसी कैटेगरी के हैं उनको चार सौ रुपये जो है ऑनलाइन के माध्यम से देना होगा और एससी एसटी का फीस है जो कि दो सौ रुपये। आप net banking, debit card, credit card, wallet से भी परीक्षा शुल्क ऑनलाइन पेमेंट कर सकते हैं। वहीं बात करते हैं वेतन, तो आपको सैलरी जो है चौंतीस हज़ार पाँच सौ रुपये हर महीने मिलेगा। और आवेदन कब से करना है, तो आवेदन करने की प्रारंभिक तिथि है एक अक्टूबर 2021 साढ़े दस बजे से आवेदन करना जो है शुरू हो जाएगा। फिर आवेदन करने की अंतिम तिथि इकतीस अक्टूबर 2021 और शाम साढ़े पाँच बजे को जो है अंतिम तिथि जो ला फॉर्म फिल करने का समय है वो ख़त्म हो जाएगा। और आप W W dot C G police dot G O V dot in पर जाकर अपना फॉर्म जो है फिल कर सकते हैं। तो मैं आपको बता दूं कि आपको 100 मीटर की दौड़, 1500 मीटर की दौड़, ऊंची कूद, लंबी कूद और जो आपका सीना है अगर इक्यासी सेंटीमीटर और फुला के छियासी सेंटीमीटर नहीं आ रहा है तो आप अच्छे से एग्ज़ाम की प्रिपेयर कीजिए, प्रिपरेशन कीजिए। आप जिम की सहायता भी ले सकते हैं वर्कआउट करने के लिए, जिससे आपका सीना अच्छे से हो सके। और आप डेली जॉगिंग कीजिए, दौड़ कीजिए। और मैं आपको कहना चाहता हूँ कि आप सबसे ज़्यादा इन फिज़िकल का जो एग्ज़ाम होगा 100 मीटर, 1500 मीटर, ऊंची कूद, लंबी कूद और जो सीना इक्यासी और छियासी सेंटीमीटर को आपको दिखाना है। इन सभी में आपको सबसे ज़्यादा मेहनत करना होगा और इन सभी में अगर आप अच्छे से नंबर लाते हैं तो आपका जो लिखित परीक्षा होगा, जिसमें सामान्य ज्ञान से संबंधित प्रश्न पूछा जाएगा, उसमें आपको आसानी होगा। अगर आप कम मार्क्स भी लाते हैं और फिजिकल में सबसे ज़्यादा हाईएस्ट मार्क स्कोर करते हैं तो आपका एसआईए का एग्ज़ाम जो है क्लियर हो जाएगा और आप डेफिनेटली सब इंस्पेक्टर जो है बन सकते हैं। बस आप खुद पर विश्वास रखिए, खुद पर भरोसा रखिए कि मैं जो है एग्ज़ाम को क्रैक कर सकता हूँ। कोई आप पर विश्वास करे या ना करे, उनसे कोई मतलब मत रखिए। आप ये सोचिए कि मैं सबसे बेस्ट हूँ। आपका कंपटीशन अपने आप से होना चाहिए, किसी और से नहीं। फिर आप जो है एग्ज़ाम को आसानी से क्वालिफाई कर पाएंगे। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए एंड शेयर कीजिए और वीडियो को जितना हो सके अपने दोस्तों में भी शेयर कीजिए ताकि उन्हें भी इनसे जुड़ी संबंधित जानकारी मिल सके। और बेल नोटिफिकेशन को भी ऑन कर दीजिए ताकि जब भी मैं वीडियो अपलोड करूँ तो उसकी जानकारी सबसे पहले आपको मिल सके। और एक प्यारा सा अच्छे से कमेंट कर देना। Thank you.